Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी साबूदाना बड़ा की रेसिपी, जो कि बहुत इजी है बनाना। तो इस रेसिपी को मैंने कैसे बनाया है जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है साबूदाना, जिसको कि मैंने एक घंटे पहले पानी में भिगो कर रखा है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, आप तुरंत बनाना चाहते हैं ना, तो कम से कम आधे घंटे के लिए इसको ज़रूर भिगोए। अगर आप एक घंटे इसको भिगोते हैं ना तो जो बड़ा है ना वो बहुत अच्छा बनता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है तीन मीडियम साइज़ के आलू, इसको कि मैंने बॉईल कर लिया है। यहाँ पे है थोड़ा सा अदरक, जिसको कि मैंने कद्दूकस किया है, कटी हुई हरी मिर्च, नमक और थोड़ा सा गरम मसाला। ये ऑप्शनल है, आप ना चाहो तो ना भी डालो। और यहाँ पे मैंने लिया है एक नींबू का रस और ये लिया है मैंने कटा हुआ हरा धनिया। तो चलिए बड़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले साबूदाने में हम ऐड करेंगे हरी मिर्च, हरा धनिया, नमक, कद्दूकस किया हुआ अदरक और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। गरम मसाला आपकी मर्ज़ी, अगर आप चाहो तो डाल सकते हो, ना तो फिर नहीं भी डालोगे तो भी कोई बात नहीं है। और ये सारी चीज़ें डाल के पहले अच्छे से मिक्स करना है। पानी बिल्कुल नहीं डालना है, क्योंकि साबूदाना जो है ना वो ऑलरेडी बहुत अच्छे से फूला हुआ है, तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं जाएगा। तो बस ये सारी चीज़ें डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद फिर इसमें ऐड करेंगे जो मैंने आलू को बॉईल करके रखा है ना, उसको तो ये सारी चीज़ें मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दी है। और अब इसमें बारी आती है आलू डालने की, जिसको कि मैंने उबाल कर रखा था। और इसको हम ऐसे ही हाथ से तोड़कर डालेंगे और फिर अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे हाथ से ही। और अगर आपको लगता है कि ये अच्छे से नहीं बन रहा है हमारा बड़ा, तो इसमें आप एक आलू और ऐड कर सकते हैं। वैसे जितना मैंने साबूदाना लिया था ये डेढ़ कटोरी छोटे कटोरी से था, और इसमें मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू डाले हैं। इसके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। और अगर आपको लगे कि इसमें और आलू डलेगा तो आप एक आलू और डाल सकते हैं। और ये देखिए सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे नींबू का रस जो मैंने लिया था, उसको सबसे लास्ट में डालना है। और डालने के बाद बस हम तुरंत फटाफट से बड़ा बनाएंगे, उसके बाद फिर तलेंगे इसको। तो अब ये बड़ा बनाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। और अब हम इसके बनाएंगे बड़ा। हाथों को थोड़ा सा अच्छे से साफ़ कर लेना है, क्योंकि जब आप इसको मिलाते हो ना तो फिर हाथ में थोड़ा सा लग जाएगा। तो आप पहले पानी से अच्छे से हाथ को साफ़ कर लीजिए। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा तेल वगैरह, घी या फिर कुछ भी आप हाथ पे लगाएंगे तो और अच्छे से ये बड़ा बनेगा। नहीं भी लगाएंगे तो भी अगर साफ़ हाथ रहता है ना तो अच्छे से ही बन जाता है। यहाँ पे मैंने रख दिया है तेल गरम करने के लिए, और जब ये तेल गरम जब तक होगा तब तक हम बड़ा बना के रख लेंगे। एक बार में जितना बड़ा आ सके उतना एक बार में हम डालेंगे, इसलिए मैंने पैन का यूज़ किया, इस पर थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा एक बार में तल जाएगा। तो यहाँ पे मैं इसी तरीके से पहले गोल बनाऊँगी, फिर उसको पेड़े के शेप में हल्का सा प्रेस करना है और साइड से बिल्कुल अच्छे से दबाते हुए वो फटा फटा सा ना रहे, बहुत ही ईजिली बन जाता है। आप इसको जब बनाएंगे ना बहुत अच्छे से ये बन जाता है। तो एक बार का जितना उसमें डालेंगे ना उतना मैंने बनाकर रख लिया। अब इसको डालेंगे तेल में। तेल हमारा गर्म हो चुका है, तेल अच्छा गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम जो है वो slow to medium, high flame पे, एकदम से हाई फ्लेम पे भी इसको नहीं तलेंगे, लेकिन स्लो पे भी नहीं तलेंगे, नॉर्मली मीडियम ही रखना है तेल को, हमेशा गैस को मीडियम रखना है। और लेकिन जब डालेंगे उस उस टाइम तेल जो है वो अच्छा गर्म होना चाहिए। तो सारे बड़ा हम इसमें डाल देंगे, एक बार में जितना आएगा उतना हम डालेंगे। उसके बाद दूसरी बार बना के बाकी का जो बड़ा होगा उसको हम बना कर रख लेंगे, उसको फिर दोबारा से तलेंगे। और इसको हम पलटते हुए अच्छी तरीके से सेक लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं रखेंगे, मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छे से तल लेंगे। और उसके बाद ये जब अच्छा गोल्डन कलर का हो जाएगा, और ये पता है तेल में डालने के बाद ना बहुत अच्छे से फूल जाता है और ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से ना सॉफ्ट बहुत अच्छा बनता है। तो बाकी के जो बड़ा है उसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और उसके बाद हम सर्व करेंगे इसको। आप सॉस के साथ में खा सकते हैं, टमाटो केचप के साथ में, या फिर आप चाहो तो ग्रीन चटनी के साथ में खा सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है सच में। अगर आपने कभी अभी तक नहीं ट्राई किया है तो एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, और अगर आप बना चुके हैं पहले से तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप कैसे बनाते हैं, मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा। और बस यहाँ मैंने सारे बड़ा बना करके रख लिए हैं और अब हम इसको सर्व करेंगे। ये बहुत अच्छे से देखो, पहले जैसे मैंने डाला था उससे काफ़ी ये फूल के साइज में ना थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। तो इसको मैंने सर्व किया है ग्रीन चटनी के साथ में, जो कि बहुत बहुत अच्छा लग रहा था खाने में, बहुत टेस्टी लगता है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और अगर आप बना चुके हैं तो मेरे साथ शेयर ज़रूर करिएगा कि आप कैसे बनाते हैं। और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को। मैं फिर मिलूँगी आपसे एक बहुत अच्छे से व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।